Om Shri Ganeshay Namah my dear friends, I hope आप सब बहुत अच्छे होगे, बहुत अच्छा कर रहे होगे अपनी लाइफ में। फ्रेंड्स आज हम एक वीकली रीडिंग करने जा रहे हैं। रीडिंग मुझे कल शाम तक ही पोस्ट करनी थी, बट I am sorry, थोड़ा सा डिले हो गया। मैं थोड़ा अपना काम की वजह से बिज़ी हो गई ऑफिस के, so I am really sorry for that. But yes, मुझे पता था मुझे वीकली रीडिंग करनी है, so I am back again. और ये जो होगी, सबसे पहले मैं आपकी करियर की रीडिंग करूँगी ओशो ज़ेन से, then फिर मैं विचेस टैरो से आपकी लव एंड रिलेशनशिप देखूँगी, एंड then finally हम मूनोलॉजी से आपकी गाइडेंस निकालेंगे। ये जो भी हम रीडिंग करेंगे ये करेंगे 1 दिसंबर से 6 दिसंबर की, अगले 6-7 दिनों के करीब करेंगे। और फ्रेंड्स, मैं ये कहना चाहती हूँ, जितनी आपसे रेजोनेट हो उतनी ही लेना, ज़बरदस्ती कुछ भी इम्पोज मत करना। और चैनल में अगर आप न्यू हैं, so I welcome you to my channel, और प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें अगर आप नए हैं। और वीकली मंथली जो भी रीडिंग्स मैं बनाती हूँ उनके लिए आप इसे नोटिफिकेशन को ऑन कर सकते हैं। सो आइए जल्दी से स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा डिले नहीं करते, इसी पॉजिटिव नोट पे। ऑलराइट, सो स्टार्ट करते हैं विद the Scorpio. आपके जॉब एंड करियर में क्या है आपकी रीडिंग। सबसे पहले Scorpio के लिए देखते हैं। Scorpio राशि का नथिंगनेस का कार्ड आया है, then silence, then lovers, the burden and creativity. तो जहाँ तक मुझे दिख रहा है Scorpio राशि, मुझे ऐसा दिख रहा है कि कहीं ना कहीं आपने अपने जॉब एंड करियर में, जिसे आपने बहुत ही मतलब दिल से शुरू की थी कोई चीज़, या कुछ बहुत ज़्यादा जिसमें आपकी मन था या बहुत ज़्यादा, पर कहीं ना कहीं वो चीज़ें वैसी गई नहीं, या तो आपने कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स फेस करी हैं अपने जॉब एंड करियर में जिसकी वजह से कुछ खालीपन, अधूरापन सा आ गया। और अभी फ़िलहाल आपने शायद कहीं ना कहीं उन फियर्स को अपने सामने देखा भी है, या तो आपने बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल बर्डन आ गया है, या कुछ एक तरह का खालीपन, I don't know क्यों आया है ये, या तो आपने मैनिफेस्ट कर लिया है कि यही होगा मेरे साथ, यही ऐसा ही होगा, और ऐसा होता है। सो I always say कि manifest good things in life. एक तो फियर्स और इनसिक्योरिटीज़ को मैनिफेस्ट मत करो कभी भी, वही फिर हमारे सामने करियर में हो चाहे रिलेशनशिप में हो, वही हमारे सामने आता है। देखो, ऑलवेज do your best, बाकी सारी चीज़ें just leave on the God and the time. जो हमारे पास आना होगा वो वैसा ही आएगा। बट अगर आप हर वक्त यही डरते रहोगे कि हाय मैं ऐसे नहीं करूँगी तो वैसा हो जाएगा, इसने ऐसा किया ऐसा हो जाएगा, हाय ऐसा ना हो जाए, वैसे वाले जब हम जोन में रहते हैं तो फिर हमारी लाइफ में एक ऐसा ही जोन आता है जो कि नथिंगनेस का होता है, कि जहाँ पर हम ब्लैंक हो जाते हैं, चीज़ें हमें समझ में नहीं आती हैं और वो चीज़ें वो रिलेशनशिप, वो काम, वो चीज़ें बर्डन बन जाती हैं। और फ़िलहाल आप शायद इसी जोन में दिख रहे हैं मुझे। बट अपकमिंग वीक में आपके लिए गाइडेंस ये है कि अगर आप फिर से चीज़ों को, अगर जिस भी काम में, प्रोफेशन में आप हैं, अगर आप ध्यान से उन चीज़ों में दोबारा से एफर्ट्स लगाएंगे और एक नए तरीके से उन चीज़ों को करेंगे, कहीं ना कहीं क्रिएटिविटी दिखाएंगे, एक न्यू वे में चीज़ों को अगर करने की कोशिश करेंगे, तो ये जो फियर्स, एनजाइटी है, बर्डन है, इनसे आप बाहर आ जाएंगे। तो the kind of work you want to do, एक तो वो करो। अगर आप बाकी चीज़ों में बेकार के किसी काम में फंसे थे, या फिर आप वो भी कर सकते हो कि जैसे मान लीजिए आप कोई चीज़ हमेशा से करना चाहते थे लेकिन आप फंसे दूसरी चीज़ों में हुए थे, so just leave that thing, या उसको थोड़ा सा कम कर दो, अपनी हॉबीज़ पे थोड़ा वर्क करो, किसी पैशन पे, जो आपकी क्रिएटिविटी है। होता है ना, हम हमेशा अपनी हर एक इंसान में एक अच्छी एक बात होती है जो वो हमेशा से करना चाहता है, लेकिन क्योंकि उसे बाकी चीज़ों के साथ एक तरह का कॉम्प्रोमाइज़ करने पड़ जाता है। जैसे मुझे ऐसा लगता है कि मुझे, जैसे अभी फ़िलहाल मैं टैरो रीडिंग कर रही हूँ, मुझे कार्ड्स रीड करने में बहुत अच्छा लगता है और मैं जिस तरह से एक्सप्लेन करती हूँ या बात करती हूँ या अपनी बातों को एक्सप्रेस करती हूँ, I really like the way. So इसी तरह से आपको भी देखना है कि what exactly is your point, जहाँ पर you are very good at, जहाँ जो आपका लविंग पॉइंट है, जो लाइफ में जहाँ पे आप बहुत एक्सेल करते हैं, तो उस चीज़ को क्रिएटिविटी के साथ एक अपनी क्रिएटिविटी को मतलब दिखाएं कि कैसे आप उसको बेस्ट कर सकते हैं। ये था आपका job and career for next week. अब हम देखते हैं लव एंड रिलेशनशिप में कैसा रहेगा आपका अगला week friends. So love and relationship for next week for Scorpio राशि, King of Cups, Strength, the Chariot, the Emperor and Four of Wands.
देखिए, मुझे यहाँ तक दिख रहा है Scorpio राशि, आप एक ऐसी रिलेशनशिप या कमिटेड रिश्ते के बारे में ये रीडिंग देख रहे हैं या आई है फ़िलहाल, जहाँ पर you were very very sure कि आप this is the person, but maybe या तो उस पर्सन ने आपको बहुत ज़्यादा कुछ एटीट्यूड दिया है या बहुत ज़्यादा आपको let down किया है, या उसने उस रिश्ते में बहुत ज़्यादा अपने आप को ऊपर रखा है, जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा मे बी हर्ट हुए हो या कुछ ऐसा हुआ हो। But now you have realised कि चीज़ों को किस तरीके से आगे लेके जाना है। मे बी ये जो चैरियट का कार्ड आया है, कहीं ना कहीं आपने एक डिसीज़न लिया है अपनी लाइफ में, एक मूवमेंट के लिए आपने सोचा है कि कैसे मैं अब आगे बढ़ूँ, कैसे मैं चीज़ों को समझने की कोशिश करूँ। मे बी अगर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में थे आप, कन्फ्यूजन में रहते थे, तो finally you know how to move on in life. आपने कहीं ना कहीं एक स्ट्रेंथ अपनी लाइफ में दोबारा से चीज़ों में पाई है जो कि आपने शायद खो दी थी, या तो उस पर्सन ने आपको इतना ज़्यादा डोमिनेट कर दिया था, बहुत ज़्यादा आपको आप ही के ही सोच में, थॉट प्रोसेस में डुबा दिया था कि अब आपको चीज़ें क्लियर नहीं हुई। लेकिन now things have started moving on from next level. ये देखो हीलिंग का कार्ड है, तो डेफिनेटली आप इस रिलेशनशिप में मुझे अगले हफ्ते में काफ़ी ज़्यादा हील करते नज़र आ रहे हो, राइट डिसीजंस लेते नज़र आ रहे हो, अपनी पावर में आते हो। कहीं ना कहीं आपने अगर लोगों को दे दी थी ना अपनी लाइफ की पावर और अपनी ग्रोथ पे काम करना बंद कर दिया था रिश्तों में, so now you have started giving yourself the best time of your life, ताकि आप चीज़ों को संभाल पाओ। ठीक है, ये दिख रहा है मुझे Scorpio राशि के लिए अगले हफ्ते। अब मैं आपके लिए गाइडेंस निकालती हूँ, क्या है guidance for Scorpio. So conclusions are within reach. अगर आपको लग रहा था कि चीज़ें ठीक नहीं होंगी और कंक्लूजन नहीं निकलेगा चीज़ों का, ये ऐसी लटकती फटकती रहेंगी, ऐसा नहीं है। फाइनली चीज़ें बदलेंगी और आपके सामने ही सब कुछ ठीक होगा दोबारा से। सरेंडर टू the divine, तो डिवाइन को सरेंडर कर दो, भगवान पे भी छोड़ दो, कुछ चीज़ें उन पर छोड़ दो, कुछ चीज़ें खुद करो, ठीक है। And a fiery climax approaches, तो फाइनली एक जैसे होता है ना, बहुत टाइम से हम किसी चीज़ों का वेट कर रहे होते हैं, फाइनली वो चीज़ें अब होने वाली हैं और एक क्लाइमेक्स वाला टाइम आने वाला है। So now things will start moving in your favour और एक आएगा, एक क्लैरिटी आएगी चीज़ों को लेकर आपकी लाइफ में। ऑल राइट, सो Scorpio, ये थी आपकी reading for upcoming week. Hope आप इससे मैच कर पाए हों। चैनल को SUBSCRIBE करना, एनर्जी क्लेम करना अगर मैच हो तो। मैं मिलती हूँ आपसे अगली रीडिंग में friends. Bye for now.